दोस्तों नमस्कार। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर अब रफ्तार बढ़ने जा रही है। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे का जो पहला फेज है, जो सराय काले खां से शुरू होता है, उसमें अब 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से वाहन दौड़ सकेंगे। एनएचआई ने इसको लगभग हरी झंडी दे दी है और जल्द ही ये लागू हो जाएगा। अभी तक जो है 70 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से वहाँ पर वाहन चल रहे हैं, जबकि हापुड़ का जो हिस्सा है, जो तीसरे फेज में आता है, वहाँ पर अभी वाहनों की जो रफ्तार है वो 100 किलोमीटर प्रति घंटा है। मेरठ दिल्ली एक्सप्रेसवे 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार के लिए डिज़ाइन किया गया है और चौथा जो चरण है इसका, जो डासना से परतापुर तक है, उसमें भी 120 किलोमीटर की रफ्तार से आने वाले समय में वाहन दौड़ सकेंगे। और दिल्ली से शुरू होने वाले हिस्से में सराय काले खां से यूपी गेट तक निर्बाध गति से 120 किलोमीटर की रफ्तार से आप कुछ ही दिनों में आ जा सकेंगे। National highway authority of India इस पर टोल भी शुरू करने जा रही है नवंबर से, टोल प्लाजा भी नवंबर से इसमें शुरू हो जाएंगे। और इस समय काम पूरा करने की कोशिश की जा रही है। पहले चरण का, दूसरे चरण का, तीसरे चरण का काम लगभग पूरा है ही। चौथे चरण का काम अभी बाकी है, जिसको हमारे केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री ने दावा किया है कि वो दिसंबर 2020 तक पूरा हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी का जो आधिकारिक ट्विटर हैंडल है उस पर भी आज वो वीडियो अपलोड किया गया है, जो केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने अपने ट्विटर हैंडल पर अपलोड किया था और उसमें दावा किया था कि दिसंबर 2020 तक ये पूरा हो जाएगा। आज भारतीय जनता पार्टी के ट्विटर हैंडल पर भी अपलोड है, ये बेसिकली कल अपलोड किया गया था और वहाँ भी इसको दिखाया गया है और ये दावा किया गया है कि अब प्रोजेक्ट्स जो हैं वो डिले नहीं होते हैं, काम लटकाने की जो प्रवृत्ति है वो अब ख़त्म हो रही है और ये परंपरा बदल रही है, ऐसा दावा किया गया बीजेपी के आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर। और हम आपको यहाँ लगातार दिखाते रहें अपने चैनल पर कि ग्राउंड रियलिटी क्या है, कितना काम अभी बाकी है, क्या स्थिति है। आने वाले समय में हम इसका ग्राउंड विजिट करके आपको और वीडियोस दिखाएंगे कि अभी डासना से परतापुर के बीच में कितना काम बाकी है, रियलिटी क्या है और क्लेम्स क्या हैं, दावों की हकीकत में हम परख करेंगे ग्राउंड पर जाकर के, आपको तस्वीरें दिखाएंगे। आप तस्वीरें देख करके खुद भी अंदाज़ा लगा सकेंगे कि रियलिटी क्या है, क्या दावे दिसंबर 2020 तक वाकई में हकीकत में बदल सकते हैं या एनएचआई को अभी एक और एक्सटेंशन लेना होगा इस काम के लिए। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकेंगे हमारे चैनल पर। और दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे को लेकर के खास बात ये भी है कि ये एनसीआरटीसी का जो प्रोजेक्ट चल रहा है इस समय दिल्ली से मेरठ के बीच में रैपिड ट्रेन का ट्रैक कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है इस समय तेज़ी से। तो अगर दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे वाकई में दिसंबर 2020 तक चालू हो जाता है तो एक बड़ी राहत की बात होगी, क्योंकि इस वक्त दिल्ली से मेरठ के बीच मेन हाईवे के डिवाइडर को कवर करके एनसीआरटीसी रैपिड ट्रेन का ट्रैक बना रही है, तो वहाँ जाम की समस्या पैदा होने लगी है। जैसे जैसे अनलॉक में रेस्ट्रिक्शंस हटते जा रहे हैं, वैसे वैसे गतिविधियां तेज हो रही हैं, मार्केट्स ओपन हो रहे हैं, औद्योगिक गतिविधियां बढ़ रही हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन बढ़ रहा है, ट्रैफिक बढ़ रहा है मेरठ दिल्ली हाईवे के बीच में। और जैसे जैसे ट्रैफिक बढ़ रहा है वैसे वैसे एनसीआरटीसी के काम के चलते कुछ रश होने लगा है, कुछ ट्रैफिक जाम की स्थिति भी आने लगी है। खास तौर पर मंडे और फ्राइडे को इस हाईवे पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि वो वीक स्टार्टिंग और वीकेंड का के दिन होते हैं और बड़े पैमाने पर वेस्टर्न यूपी और एनसीआर के हिस्सों में आवागमन लोगों का होता है, नौकरी पेशा लोगों का आवागमन होता है। तो ये बड़ी राहत की बात एक हो जाएगी कि अगर शुरू हो जाता है परतापुर से दिल्ली तक एक्सप्रेसवे तो आप 45 से 50 मिनट में मेरठ से निजामुद्दीन तक, सराय काले खां तक पहुंच सकेंगे। हमारा चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।